नमस्कार, Jharkhand samachar में आप सबों का स्वागत है। आइए जानते हैं आज की ताजा मुख्य खबरों को। कल्पना सोरेन आज गांडे में झामुमो कार्यकर्ताओं से मिलेंगी। झारखंड मुक्ति मोर्चा यानी कि झामुमो के नेता कल्पना सोरेन आज नौ अप्रैल को गिरिडीह जिला जाएंगी। गांडे विधानसभा क्षेत्र अंतर्गत विभिन्न पंचायतों के कार्यकर्ताओं के साथ वह संवाद स्थापित करेंगी। आप सबको बता दूं कि गांडे विधानसभा के लिए झामुमो ने प्रत्याशी की घोषणा नहीं की है, पर हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना सोरेन वहां से चुनाव लड़ेंगी, यह तय माना जा रहा है। कल्पना गिरिडीह लोकसभा के लिए भी चुनाव प्रचार करेंगे। झामुमो प्रत्याशी मथुरा महतो भी उनके साथ होंगे। झामुमो ने इक्कीस अप्रैल को राजधानी Ranchi के प्रभात तारा मैदान में न्याय उलगुलान महारैली की घोषणा की है। इसको सफल बनाने के लिए लगातार बैठकें की जा रही है। कहा जा रहा है कि इक्कीस अप्रैल को Ranchi में I N D I A यानी कि इंडिया गठबंधन के तमाम दिग्गज नेता शामिल होंगे। Jharkhand के खूंटी में वाहनों की तलाशी में एक लाख से अधिक कैश, एक किलो चांदी व सोना हुआ बरामद। खूंटी Loksabha chunav दो हज़ार चौबीस को लेकर Jharkhand में वाहन जांच अभियान जारी है। इस दिशा में पुलिस और फ्लाइंग स्क्वाड टीम को लगातार सफलता भी मिल रही है। इसी क्रम में मंगलवार को खूंटी जिले के मुरहू और तपकारा थाना क्षेत्र में गाड़ियों की तलाशी के दौरान पुलिस ने करीब एक लाख रुपए कैश, चांदी और सोना बरामद किए हैं। Jharkhand के खूंटी जिले के मुरहू थाना क्षेत्र के बांदे गांव के खूंटी चाईबासा मुख्य मार्ग में वाहनों की तलाशी ली जा रही थी। इसी क्रम में मुरहू अंचलाधिकारी एवं पुलिस दल के संयुक्त चेकिंग अभियान में एक लाख दो हजार आठ सौ नब्बे रुपये बरामद किए गए। इसके साथ ही खूंटी जिले के तपकारा थाना क्षेत्र में वाहन चेकिंग के दौरान करीब एक किलो चांदी और चार ग्राम सोना पुलिस ने बरामद किया। Jharkhand में फिर गर्मी झेलने के लिए हो जाइए तैयार, दो दिन में बढ़ने वाला है तापमान। Jharkhand का मौसम एक बार फिर करवट लेने वाला है। कई दिनों तक गर्मी से राहत देने के बाद तापमान एक बार फिर बढ़ने वाला है। अधिकतम तापमान में दो दिन में तीन से चार डिग्री सेंटीग्रेड की वृद्धि हो सकती है, मौसम विभाग ने यह जानकारी दी। भारत मौसम विज्ञान विभाग के Ranchi स्थित मौसम केंद्र के मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया कि अगले तीन दिन तक Jharkhand में कहीं कहीं वर्षा होगी, लेकिन दो दिन में अधिकतम तापमान तीन से चार डिग्री तक बढ़ जाएगा। हालांकि इसके बाद अचानक तापमान में चार से पाँच डिग्री सेंटीग्रेड तक की गिरावट आने के संकेत हैं। मौसम वैज्ञानिक ने बताया कि Jharkhand के दक्षिण तथा मध्य भागों में यानी कि राजधानी Ranchi, पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सरायकेला खरसावां एवं सिमडेगा जिलों में दस और ग्यारह अप्रैल को कहीं कहीं तेज हवाओं का झोंका चलेगा। हवा की रफ्तार तीस से चालीस किलोमीटर प्रति घंटे रहने का अनुमान है। गरज के साथ वर्षा और वज्रपात होने की भी संभावना इन जिलों में है। बारह अप्रैल को भी दक्षिण तथा मध्य भागों में कहीं कहीं गरज के साथ बारिश एवं वज्रपात की संभावना है। Jharkhand के मौसम के बारे में उन्होंने बताया कि पिछले चौबीस घंटे के दौरान राज्य में कहीं कहीं हल्के से मध्यम दर्जे की वर्षा हुई। सबसे ज्यादा बारिश Hazaribagh जिले के बरही में हुआ, यहां पच्चीस दशमलव दो मिलीमीटर वर्षा हुई। वहीं कोडरमा के तिलिया में बारह दशमलव पाँच मिलीमीटर, Hazaribagh के बरकट्टा में आठ दशमलव छह मिलीमीटर, Palamu के डाल्टनगंज में दो दशमलव पाँच मिलीमीटर, पूर्वी सिंहभूम के चकोलिया में दो दशमलव चार मिलीमीटर, पश्चिमी सिंहभूम के जगन्नाथपुर में एक दशमलव पाँच मिलीमीटर और गिरिडीह के बेंगाबाद में एक दशमलव पाँच मिलीमीटर वर्षा हुई। वहीं मौसम वैज्ञानिक ने बताया कि Jharkhand में सबसे अधिक उच्चतम तापमान डाल्टनगंज में रिकॉर्ड किया गया, जो छत्तीस दशमलव सात डिग्री सेंटीग्रेड था। सबसे कम न्यूनतम तापमान Palamu जिले के डाल्टनगंज का रहा। यहां का न्यूनतम तापमान उन्नीस दशमलव पाँच डिग्री सेंटीग्रेड दर्ज किया गया। यहां बताना आप सबको आप सबको एक बार फिर से बता दूं कि कई दिनों से Jharkhand में हुई बारिश से मौसम सुहाना हो गया था। राजधानी Ranchi का उच्चतम तापमान जो है सत्ताईस से सत्ताईस दशमलव नौ डिग्री हो गया, जो सामान्य से सात दशमलव आठ डिग्री सेंटीग्रेड कम है। वहीं न्यूनतम तापमान भी जीरो दशमलव सात डिग्री कम हो गया है। जमशेदपुर का अधिकतम तापमान उनतीस दशमलव दो डिग्री सेंटीग्रेड है, जो सामान्य से नौ दशमलव एक डिग्री कम है। यहाँ न्यूनतम तापमान सामान्य से एक दशमलव आठ डिग्री कम है। हेमंत सोरेन से जुड़े जमीन घोटाला मामले में एक और गिरफ्तारी, ई डी ने मोहम्मद सद्दाम को किया है अरेस्ट। Jharkhand में जमीन घोटाला मामले में प्रवर्तन निदेशालय यानी कि ई डी ने एक और गिरफ्तारी की है। मामले के तार Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से जुड़े हुए हैं। इसी कथित जमीन घोटाला मामले में हेमंत सोरेन को गिरफ्तार किया गया था। जमीन हड़पने से जुड़े धन शोधन मामले में ई डी की ओर से यह तीसरी गिरफ्तारी है। एक अधिकारी ने मंगलवार को यानी कि आज नौ अप्रैल को यह जानकारी दी। अधिकारी ने बताया कि ई डी ने हेमंत सोरेन से जुड़े जमीन घोटाला मामले में मोहम्मद सद्दाम को गिरफ्तार किया गया है। आरोप है कि हेमंत सोरेन के कब्जे वाले जमीन के दस्तावेजों की हेराफेरी मोहम्मद सद्दाम ने ही की थी। अधिकारी ने बताया कि Jharkhand की राजधानी Ranchi में हुए जमीन घोटाला मामले में यह तीसरी गिरफ्तारी है। अधिकारी ने यह भी बताया कि मोहम्मद सद्दाम एक अन्य जमीन घोटाला मामले में पहले ही गिरफ्तार हो चुका है, अभी वह जेल में है। अब जो है ई डी ने भी उसे गिरफ्तार कर लिया है। ईद का चांद देखने की अपील, Ranchi में ईदगाहों और मस्जिदों में नमाज का समय तय। Jharkhand की राजधानी Ranchi की दो प्रमुख मुस्लिम धार्मिक संस्थानों के प्रमुख ने लोगों से मंगलवार को यानी कि आज ईद का चांद देखने की अपील की। आज रमजान माह की नौ तारीख है और आज जो है चांद नजर आने की संभावना रहती है। इस दिन जो है चांद नजर आया तो मंगलवार को ही चांद रात होगी और बुधवार को ईद मनाई जाएगी। यदि यदि आज चांद नजर नहीं आया तो दस अप्रैल को चांद देखा जाएगा और ग्यारह को ईद का त्योहार मनाया जाएगा।
Dumka में अनियंत्रित कार ने सगी बहनों को कुचला, एक की हुई मौत, लोगों की पिटाई से चालक हुआ गंभीर। Dumka शहर के रेलवे स्टेशन के समीप सोनवा डंगाल मोहल्ले में दो सगी बहनों को अनियंत्रित कार ने कुचल दिया। इसमें एक बहन की मौत हो गई जबकि दूसरी गंभीर रूप से घायल हो गई। ग्रामीणों ने चालक की पिटाई कर दी, जिससे उसकी भी हालत गंभीर बनी हुई है। बताया जा रहा है कि सुबह दो बहनों को कार ने कुचल दिया, दोनों गंभीर रूप से घायल हो गई। हादसे के बाद स्थानीय लोगों ने कार चालक को पकड़कर बेरहमी से पीट दिया। हादसे की सूचना मिलते ही मुफस्सिल और नगर थाना पुलिस मौके पर पहुंची। पुलिस ने घायलों को फूलो झानो मेडिकल कॉलेज अस्पताल में भर्ती कराया। चिकित्सक ने गंभीर रूप से घायल मुस्कान कुमारी, जिनका उम्र अठारह को मृत घोषित कर दिया। वहीं बड़ी बहन सालू कुमारी, जिनका उम्र बीस वर्ष और कार चालक सुनील कुमार मंडल का इलाज पी जी एम सी एच में चल रहा है। प्राथमिक उपचार के बाद सुनील की नाजुक हालत को देखते हुए बेहतर इलाज के लिए रेफर कर दिया गया। घायल सुनील कुमार गोपीकांदर ब्लॉक में लिपिक के पद पर कार्यरत हैं। वर्तमान में वह रसिकपुर दुखू पोखर के पास मकान बनाकर रहता है। मंगलवार सुबह वह अपने साथी के साथ घर से कार लेकर कहीं जा रहा था। उसी दौरान घर के सामने बैठकर मुंह धो रही दोनों बहनों को कुचल दिया। जोरदार टक्कर से घर भी क्षतिग्रस्त हो गया। हादसे के बाद आक्रोशित लोगों ने कार चालक सुनील कुमार की जमकर पिटाई कर दी। Palamu में चैनपुर चेक पोस्ट के पास शव के साथ लोगों ने रोड को किया जाम। Palamu जिले के चैनपुर थाना क्षेत्र के कल्याणपुर गांव के हत्याकांड के आरोपी अजय चौधरी की मौत के विरोध में शाहपुर चैनपुर मुख्य मार्ग को कोयल पुल के समीप चैनपुर चेक पोस्ट के पास जाम किया। शव के साथ आक्रोशित लोगों ने पुलिस प्रशासन के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। ग्रामीणों की मांग है कि अजय चौधरी की मौत के जिम्मेदार पुलिसकर्मियों पर कार्रवाई की जाए। वहीं आप सबको बता दूं कि इस जाम की वजह से दर्जनों स्कूल बस फंस गए, आवागमन पूरी तरह से ठप हो गया, सैकड़ों वाहनों की लंबी कतार लग गई। परिजनों का आरोप है कि शनिवार को अजय चौधरी को पुलिस ने रिमांड पर लेकर उसके साथ मारपीट की, जिसकी वजह से उसकी मौत हो गई। उन्होंने पुलिस पर अजय की हत्या करने का आरोप लगाया। वहीं Palamu जिले के पुलिस ने इससे इनकार किया है। पुलिस का कहना है कि पूछताछ करने के बाद अजय चौधरी को वापस जेल भेज दिया गया था। सांस की बीमारी के कारण उसकी तबीयत बिगड़ गई, इलाज के लिए स्थानीय अस्पताल में भर्ती कराया गया था। पुलिस ने यह भी कहा कि स्थानीय अस्पताल में उसकी तबीयत में सुधार नहीं हुआ तो अजय चौधरी को बेहतर इलाज के लिए Ranchi के रिम्स में भेज दिया गया। रिम्स में ही इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई। इसके विरोध में लोगों ने आज यानी कि मंगलवार की सुबह साढ़े सात बजे ही सड़क जाम कर दी। पुलिस प्रशासन को जब इस बात का पता चला तो बड़ी अधिकारी वहां पहुंचे और लोगों को समझाना बुझाना शुरू किया। पुलिस ने आश्वासन दिया कि अजय चौधरी की मौत की निष्पक्ष जांच होगी और दोषी लोगों को सजा मिलेगी। इसके बाद जो है नौ बजे लोगों ने रोड को खाली कर दिया।
सेल कंपनी बनाकर टैक्स चोरी करने वाले जुड़वा भाई कोलकाता से हुआ गिरफ्तार, पांच हजार करोड़ के फर्जीवाड़े की है आशंका। टैक्स चोरी के लिए सेल कंपनियां बनाने वाले जुड़वा भाइयों को पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता से गिरफ्तार किया गया है। इनके नाम अमित गुप्ता एवं सुमित गुप्ता है। दोनों कोलकाता के साल्ट लेक इलाके में रहते थे। सी बी डी टी के अधीन काम करने वाले जी एस टी इंटेलिजेंस की टीम ने उनके आवास से धर दबोचा है। टैक्स चोरी के आरोपी को जमशेदपुर की टीम ने गिरफ्तार किया है। बताया जा रहा है कि इसने तीन हजार करोड़ रुपए का ट्रांजैक्शन किया है। अब तक तीन सौ करोड़ के फर्जीवाड़ा की पुष्टि भी हो चुकी है। जांच कर रहे अधिकारियों ने बताया कि पाँच सौ बाईस करोड़ रुपए का घोटाला अब तक जो है पकड़ा जा चुका है। यह पाँच हजार करोड़ रुपए का स्कैम हो सकता है। अधिकारी ने बताया कि शिव कुमार देवड़ा केस की जांच के दौरान इसके तार मिले थे। इसके बाद से ही इन दोनों भाइयों की तलाश विभाग को थी। ये लोग लगातार छिपते फिर रहे थे, लेकिन अंततः अधिकारियों को इस बात का पता चला कि दोनों भाई कोलकाता के साल्ट लेक स्थित अपने आवास में छिपे हैं। इसके बाद एक टीम ने इनकी गिरफ्तारी की कोशिश शुरू की। कई दिनों से इंटेलिजेंस की टीम कोलकाता में डेरा डाले हुए थी। जैसे ही पक्की सूचना मिली, दोनों को उनके आवास से गिरफ्तार कर लिया गया। एक भाई को मकान के नौवें तले से गिरफ्तार किया गया, जबकि दूसरे को उसी मकान के चौथे तले से गिरफ्तार किया गया। अधिकारियों ने बताया कि दोनों भाइयों ने कोलकाता में सेल कंपनियां खोलकर सरकार को करोड़ों रुपए के राजस्व का नुकसान पहुंचाया। इनके तार जो है बंगाल के बाहर यानी कि Jharkhand, बिहार, तेलंगाना, महाराष्ट्र, तमिलनाडु समेत कई अन्य जिलों में भी फैले हैं। यहां तक कि इनका कनेक्शन चीन तक फैला हुआ है।
दोस्तों, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि खबरों का अपडेट आपको मिलता रहेगा। इसके साथ ही आज के खबरों में बस इतना ही। हमें दीजिए इजाजत, नमस्कार।